हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Narendra kumar lectures के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कक्षा दस कक्षा दस का विज्ञान देखेंगे और इसमें आज हम पहला चैप्टर देखेंगे और पहला टॉपिक भी देखेंगे। पहला चैप्टर जो है आपका है रासायनिक अपक्रियाएँ तथा समीकरण। ठीक है, ये हिंदी मीडियम के लिए है, हिंदी माध्यम है, यूपी बोर्ड से है। तो आइए स्टार्टअप करते हैं बिना देरी किए हुए। तो सबसे पहला टॉपिक हमारा है रासायनिक अभिक्रियाएँ, यानी रासायनिक अभिक्रिया किसे कहा जाता है ये हम देखेंगे। रासायनिक अभिक्रिया जानने के लिए और इसकी एक छोटी सी परिभाषा बहुत ही शॉर्ट में दी गई है, जो कि आपको कहीं मिलने वाला नहीं है, केवल इसी चैनल पर मिलेगा। इसलिए फटाक से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि अगर मैं वीडियो यहाँ से भेजूँ तो सबसे पहले आपके पास जाए। तो रासायनिक अपक्रियाएँ वह अपक्रियाएँ होती हैं, यानी रासायनिक अपक्रियाएँ वह प्रक्रियाएँ हैं जिनमें नए गुणधर्मों के साथ नए पदार्थों का निर्माण होता है। कुल मिला के इसमें जो पहले पदार्थ रहेगा, ठीक है, वो दूसरा पदार्थ बाद में हो जाएगा केमिकल रिएक्शन करके। पहले जो पदार्थ रहेगा केमिकल रिएक्शन के बाद वो पदार्थ नहीं रहेगा। इसमें कुछ बताया गया है, जैसे आपको बताया गया है दूध से दही बनना। दूध पहले जो है वो अलग केमिकल है, लेकिन जब दही बन जाता है तो उसका गुण बदल जाता है, नए गुणधर्म आ जाते हैं। तो ये आपका हो गया दूध से दही बनना। फिर उसके बाद आप जाता है भोजन का पकना। भोजन का पकना, जैसे आपने चावल पका दिया, रोटी पका दिया, कोई भी भोजन है, अगर भोजन पक रहा है तो रासायनिक अपक्रिया हो रही है। और फिर उसके बाद आ जाता है जैसे कि मैग्नीशियम रिबन को वायु में जलाने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड का निर्माण होना। अगर हम मैग्नीशियम का रिबन ले लें, कोई मैग्नीशियम का रिबन, रिबन का मतलब पतला सा लेयर ले लें उसका, फिर उसके बाद अगर हम वायु में जलाते हैं हवा के साथ, हवा की उपस्थिति में ऑक्सीजन O2 की उपस्थिति में अगर हम उसे जलाते हैं तो उस पर मैग्नीशियम ऑक्साइड का एक लेयर बन जाता है। एक लेयर बनता है जिसे हम लोग क्या, किस नाम से जानते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड के नाम से जानते हैं। तो इसका निर्माण होता है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे बड़ी बात यह आ जाती है कि हमें कैसे पता चलेगा कि रासायनिक अपक्रिया हो रही है कि नहीं हो रही है, ये हम कैसे जानेंगे। तो आइए बताते हैं कैसे पता चलेगा। इसमें जानने के लिए चार पांच चीज़ें हैं। अगर वो चीज़ें हो रही हैं तब आपको जान जाना चाहिए, पहचान जाना चाहिए कि रासायनिक अपक्रिया हो रही है।
जैसे पहले तो आप मान लीजिए कि अगर पहला है तो अवस्था परिवर्तन हो जाए, यानी अगर वो ठोस में है तो वो द्रव में चला जाए, फिर अगर वो द्रव है तो वो ठोस में चला जाए, ठीक है, और अगर वो गैस है तो द्रव में हो जाए या ठोस में हो जाए, यानी कुल मिलाकर ठोस, द्रव, गैस, ये तीन अवस्थाएँ हैं। इनमें से यदि अवस्था परिवर्तन हो रहा है तब रासायनिक अपक्रिया हो रही है। और फिर उसके बाद दूसरी चीज़ आती है कलर बदल जाना, ठीक है। अगर कलर बदल रहा है तब केमिकल रिएक्शन हो रहा है, अगर कलर नहीं बदल रहा है तो रिएक्शन नहीं हो रहा है। तीसरी चीज़ आती है, तीसरी चीज़ आपकी आ जाएगी कि मतलब गैस का निकलना। अगर गैस निकल रहा है तब भी आपका हो जाएगा कि यह केमिकल रिएक्शन हो रहा है, अगर गैस निकल रहा है तब भी। और चार पांच चीज़ें हैं इसमें, आपको आइए बताते हैं क्या-क्या है। तो इसमें आप पहली चीज़ देखेंगे, बाकायदे आपको बताया जाएगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसमें दिया हुआ है रासायनिक अपक्रियाओं के प्रमुख अभिलक्षण, क्या लक्षण है कि कैसे हम जानेंगे कि अपक्रिया हो रही है, रासायनिक अपक्रियाओं के अभिलक्षण। तो चार पांच अभिलक्षण अभी आपको बताया गया है, उसी में से यही सब है। बाकी सब देखिए, जैसे मान लीजिए पहला आपको बताया गया गैस का उत्सर्जन, अगर गैस निकल रहा है तो कहीं ना कहीं रासायनिक अपक्रिया हो रही है। अगर मान लीजिए यहाँ आपने कुछ रखा है, आपने उसे जलाया, अगर उसमें से धुआं, गैस वगैरह सी ओ टू अगर निकल रहा है तब रासायनिक अपक्रिया हो रही है। मान लीजिए कि ये कागज़ है, आपने कागज़ को जला दिया, ठीक है ना, जैसे ही कागज़ को जलाते हैं तो उसमें से क्या निकलता है, पहले कागज़ जो था, जो पदार्थ था, अब वो पदार्थ नहीं है, अब वो ब्लैक हो गया है, कार्बन में चेंज हो गया है। तो पहली बात तो अवस्था बदल गया, पहले जो केमिकल था अब वो केमिकल नहीं है। जब हमने इसे जलाया था तो इसमें से कार्बन डाइऑक्साइड धुआं भी निकला था, सही बात है। तीसरी चीज़ इसमें आ जाती है कि इसका कलर भी चेंज हो गया, पहले सफ़ेद या जिस कलर का आपने लिया था कागज़ वो कलर नहीं रहेगा, कलर इसका चेंज होके ब्लैक हो जाएगा। फिर उसके बाद तापमान में परिवर्तन, यानी जब आग, आग लगाए थे कागज़ में तो उसका टेम्परेचर भी बदल गया, टेम्परेचर ज़्यादा हो गया था, ठीक है। तो ये चार पांच चीज़ें हैं, यानी कुल मिलाकर यहाँ जब कागज़ को जला रहे हैं तो कौन सी अपक्रिया हो रही है, रासायनिक अपक्रिया हो रही है, ठीक है। आप लोग जल्दी से शेयर कर दीजिए, नए साथियों के पास पहुंचा दीजिए। जो लोग दो हज़ार, दो हज़ार चौबीस में बोर्ड का पेपर देना चाहते हैं, एकदम टाइम पे डेली सात बजे आ जाया करें। डेली सात बजे इस पे लाइव चलता है, आप लोग आया करिए, मेहनत से पढ़िए। और टारगेट है जो आपका सौ में सौ, वो टारगेट किसी भी प्रकार से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें एक उदाहरण दिया गया, जैसे जिंक तथा तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच रासायनिक अपक्रिया में हाइड्रोजन गैस निकलती है, बिल्कुल सही है।
कि अगर हम जिंक ले लें और जिंक ले लें, मान लीजिए कि एक कोनिकल फ्लास्क मैंने लिया, अगर इसमें हमने जिंक रख दिया, छोटा छोटा जिंक ठोस होता है, छोटा छोटा रख दिया। अब इसमें अगर हम सल्फ्यूरिक अम्ल डालेंगे, अगर हमने एच टू तो कौन सा है सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four अगर इसमें हमने डाल दिया, ठीक है ना, जैसे ही हमने इसमें डाला तो ये क्या हो जाएगा, थोड़ा हीट हो जाएगा और यहाँ से एक गैस निकलेगी जिसका नाम है हाइड्रोजन गैस, ठीक है। तो यहाँ गैस भी निकल रहा है और जब आप इसको टच करेंगे, इसको टच करेंगे तब क्या गर्म भी रहेगा, ठीक है। तो ये केमिकल रिएक्शन हो रहा है यहाँ। तो एक उदाहरण यहाँ दिया गया है, बहुत तगड़ा उदाहरण है, आप इसे लिख सकते हैं। फिर उसके बाद तापमान में परिवर्तन, यानी जैसे मान लीजिए इसमें एक उदाहरण दिया गया है, आप पानी ले आइए, ठीक है ना, पानी और बिना बुझा हुआ चूना बाजार से ले आइए, जो पान वगैरह तम्बाकू के साथ खाया जाता है, खड़ा चूना। आप उस पानी में जब ला के डाल देंगे ना, जैसे ही डालेंगे क्या होगा कि वो तुरंत रिएक्शन करेगा और वहाँ से गैस निकलना स्टार्ट हो जाएगा, यानी रासायनिक अपक्रिया हो रही है। पहले ठोस था, अब द्रव हो गया है, अवस्था भी बदल गया है। और फिर उसके बाद अब इसको आप टच करेंगे तो गर्म भी हो गया है, हीट भी हो गया, ऊष्मा भी निकल रही है। तो कुल मिलाकर यहाँ रासायनिक अपक्रिया हो रही है, तो तापमान में परिवर्तन होगा। जैसे ही चूना डालते हैं तुरंत तापमान बढ़ जाता है। इसमें उदाहरण के तौर पर दिया हुआ है, चूने तथा पानी के बीच अपक्रिया से बुझा हुआ चूना बनता है तथा काफ़ी मात्रा में ऊष्मा ऊर्जा निर्मुक्त होती है। निर्मुक्त होने का मतलब हो गया निकलती है, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाता है आपका अवक्षेप बनना, ठीक है। अवक्षेप जैसे लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड के बीच अपक्रिया जब कराएंगे तब लेड आयोडाइड का पीला अवक्षेप बनेगा जो कि तली में बैठ जाएगा। अवस्था परिवर्तन में चौथी बात आती है अवस्था परिवर्तन। अवस्था परिवर्तन क्या है? कार्बन मोनो ऑक्साइड गैस तथा हाइड्रोजन गैस की अपक्रिया से मेथेनॉल बनता है जो कि द्रव होता है। जब गैस और गैस, यहाँ देखिए ये भी गैस है और ये भी गैस है, दोनों गैस को जब मिलाया गया है तो द्रव बन गया, यानी कुल मिलाकर अवस्था बदल गया। पहले गैस था, अब क्या हो गया, द्रव हो गया। पांचवा जो होता है रंग में परिवर्तन। जैसे मान लीजिए रंग बदल जाएगा, पहले दूध सफ़ेद था, दही का कलर बदल गया थोड़ा, ठीक है। मान लीजिए लोहा है, लोहा लोहा पहले काला था, लेकिन जब उस पर जंग लगता है ना, तो जंग लगना एक रासायनिक अपक्रिया है। जब जंग लग जाएगा, जंग लगने लगेगा तो वो भूरे लाल रंग का क्या हो जाएगा, अवक्षेप बनेगा। अवक्षेप नहीं, उस पर एक परत बनेगा, ठीक है ना। तो वो क्या कहलाएगा, वो रंग परिवर्तन कर गया, क्योंकि रासायनिक अपक्रिया हो रही है ना। पहले वो काला था, अब भूरा लाल हो गया है, तो इसका मतलब अपक्रिया हो रहा है, तो रंग में भी परिवर्तन होता है। तो आपने चार पांच चीज़ें जानी, इसमें से आपने सबसे पहले आपने ये जाना कि गैस निकलेगा, गैस निकलेगा, गैस का उत्सर्जन होगा। आपने ये जाना, आपने कागज़ जलाया, कागज़ से धुआं निकला, बिल्कुल सही, तो गैस निकला। तापमान में परिवर्तन, जब आप कागज़ जलाते हैं, जब आप कागज़ जलाते हैं तो उसमें परिवर्तन मतलब तापमान में, टेम्परेचर में बढ़ोतरी होती है, तभी तो जलेगा। और छेप भी बनेगा, आपने देखा अभी यहाँ। फिर अवस्था में परिवर्तन, गैस गैस मिलाए द्रव हो गया, फिर द्रव अगर मिलाएंगे तो कुछ भी अवस्था बदल जाएगा, कुल मिलाकर उस मूल अवस्था में नहीं रहेगा, रह भी सकता है, ठीक है। और फिर उसके बाद आपका आ जाएगा रंग में परिवर्तन। कागज़ सफ़ेद था, आपने जला दिया, जैसे ही आपने जलाया वो काला हो गया, तो उसका रंग में भी परिवर्तन हो गया। लोहे में मोर्चा लग गया तो वो भी रंग बदल दिया, पहले काला था लोहा, अब क्या हो जाएगा, हाँ हल्का लाल हो जाएगा, लाल भूरे रंग का हो जाएगा। और फिर उसके बाद अब आता है कि आप बताइए आप लोग कि मोमबत्ती अगर जल रही है, मोम के साथ अगर बत्ती जल रही है, तो क्या यह रासायनिक अपक्रिया है कि भौतिक अपक्रिया है? भौतिक अपक्रिया में ये होता है कि उसका गुण धर्म नहीं बदलता है। जैसे मान लीजिए आपने ले लिया बर्फ़, ठीक है ना, आपने बर्फ़ लिया और इसको थोड़ा हीट किया तो ये पानी बन गया, ठीक है, और फिर उसके बाद आपने हीट कर दिया तो ये गैस बन गया, ठीक है ना, ये गैस हो गया, जलवाष्प मान लेते हैं इसको, इसको हम मान लेते हैं जलवाष्प हो गया, ठीक है ना, जलवाष्प हो गया, ठीक, ये जलवाष्प हो गया। अब बताइए ये द्रव, ये ठोस था पहले, अब द्रव हो गया, द्रव से अब क्या हो गया, गैस हो गया। तो अवस्था तो परिवर्तन हो रहा है, लेकिन इसका जो केमिकल है वो चेंज नहीं हो रहा है। जैसे एच टू ओ हो गया, पानी हो गया, बर्फ़ को अगर हम लिखें, अगर बर्फ़ का सूत्र लिखें तो एच टू ओ होगा, अगर हम पानी का लिखते हैं तब भी एच टू ओ होगा, और अगर हम जल का लिखते हैं तब भी एच टू ओ होगा। यहाँ भी एच टू ओ, यहाँ भी एच टू ओ और यहाँ भी एच टू ओ, यानी कि तीनों का जो केमिकल है, केमिकल जो रिएक्शन है, जो समीकरण है, तीनों का सेम है, ठीक है ना। किसी भी प्रकार से इसका कोई गुण नहीं बदला, केवल इसका ये पदार्थ का जो अवस्था है यही बदला हुआ है। तो कुल मिलाकर ये भौतिक अपक्रिया हो गया है, क्योंकि रासायनिक समीकरण में, रासायनिक समीकरण में इसमें कोई चेंजिंग नहीं आई है। यहाँ भी एच टू ओ था, यहाँ भी एच टू ओ था, यहाँ भी एच टू ओ है, तो ये भौतिक है। हमें भौतिक फिलहाल पढ़ना नहीं है, हमारे किताब में भौतिक पूछेगा ही नहीं, हमारे बोर्ड में भौतिक नहीं पूछता है, हमारे बोर्ड में केवल केवल रासायनिक पूछेगा, इसलिए इसे भूल जाइए। बस इतना जानिए कि भौतिक भी होता है, लेकिन उसमें गुणधर्म नहीं बदलता है। हो सकता है कि उसका जो अवस्था है बदल जाए, लेकिन तो इसका जो रासायनिक सूत्र होगा वो नहीं बदलेगा। रासायनिक सूत्र ये है, रासायनिक सूत्र ये है, रासायनिक सूत्र ये है, देखो नहीं बदला है, ठीक है। तो अगर एच टू ओ यस लिख जाए बगल में तो ठोस हो जाएगा, एच टू ओ एल लिख जाए तो पानी हो जाएगा, एच टू ओ बगल में अगर जी लिख जाए तो जलवाष्प हो जाएगा। एक चीज़ याद रखिएगा। तो आप समझ गए हैं भौतिक अपक्रिया और रासायनिक अपक्रिया, ठीक है।
बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे। तो आइए आगे चलते हैं, देखते हैं आगे क्या है इसमें, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। आगे हमारा ये आ जाता है कि रासायनिक समीकरण किसे कहा जाता है, रासायनिक समीकरण, ठीक है ना। तो यहाँ दिया हुआ है, देखिए, किसी रासायनिक अभिक्रिया का, किसी रासायनिक अभिक्रिया का प्रतीकों और सूत्रों द्वारा निरूपण रासायनिक समीकरण कहलाता है। मैं एक चीज़ आपको स्पष्ट कर देता हूँ कि जितनी छोटी परिभाषा आप इस चैनल पर पा जाएंगे, मुझे नहीं लगता है कि और कहीं पाएंगे। बहुत छोटी, दो से तीन लाइन में कोई भी परिभाषा आपको दो से तीन लाइन में, यहाँ तक कि एक एक लाइन में परिभाषा आपको मिल जाएगी और वो आपको एकदम क्लियर करेगा, ये नहीं कि आपको उसमें फंसाएगा। नहीं, बहुत लोग एक एक पन्ने का परिभाषा लिखाते हैं, तो यहाँ पन्ना लिखाने वाला काम नहीं है, बस आप पूरा समझ जाइए उसका मोटो क्या है, वो कहना क्या चाहता है, उसकी परिभाषा आ, थोड़े में थोड़े में बहुत सारी बात कही जानी चाहिए। परिभाषा वही होता है कि आप थोड़े में बहुत सारी चीज़ें कह दें, तो यहाँ थोड़े में ही सब कुछ आपको बता दिया जाएगा, इसलिए यहाँ आपको परिभाषा याद करना आसान भी रहेगा। इसलिए अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तरह आपके फ्रेंड, आपके जो फ्रेंड सर्कल हैं और जो आपके क्लास फेलो हैं, जो आपके साथ पढ़ रहे हों, वो लोग भी इसका लाभ पाएँ। अगर आपको लगता है कि उनको ये लाभ मिलना चाहिए तो आप लोग बिना देरी किए हुए फटाफट उनके पास शेयर कर दीजिए, वो लोग जुड़ जाएं। डेली सात बजे शाम को लाइव चलता है साइंस का, तो आप वहाँ से जुड़ सकते हैं और देख सकते हैं। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, अगले दिन हम आपका कमेंट बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा, कोई डाउट होगा, तो वो डाउट अगले वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं, किसी रासायनिक अभिक्रिया का प्रतीकों और सूत्रों द्वारा निरूपण रासायनिक समीकरण कहलाता है, ठीक है। पहली बात एक बार फिर से सुनिए, किसी रासायनिक अभिक्रिया का प्रतीकों और सूत्रों द्वारा निरूपण रासायनिक समीकरण कहलाता है। जैसे अगर उदाहरण की बात की जाए, अगर आपने मैग्नीशियम का जो रिबन है, अभी आपने ऊपर पढ़ा है, मैग्नीशियम एमजी इसका सूत्र होता है, एमजी रासायनिक सूत्र क्या होता है, एमजी होता है मैग्नीशियम, जो कि एक धातु होता है, ठीक है, मैग्नीशियम। अब वायु में मैग्नीशियम अगर वायु में अगर जला दिया जाए, वायु की उपस्थिति में अगर जलाते हैं तो मैग्नीशियम ऑक्साइड का निर्माण होता है, ठीक है। इस रासायनिक अपक्रिया को रासायनिक समीकरण के रूप में लिखा गया है। देखिए किस तरह से लिखा गया है, आप इसको देखिए फिर उसके बाद बताइए। देखिए कैसे लिखा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए कि ये क्या लिखा है, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम लिखा है, बीच में क्या है, प्लस है, बीच में क्या है, प्लस है। अगर अभी कहा रहा है, अभी आपको बताया जाएगा कि ये दोनों क्या हैं, एरो के इधर क्या होते हैं, एरो के इधर क्या होते हैं, एरो के ऊपर क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। किसी भी प्रकार का कोई डाउट रहेगा ही नहीं। अगर आप हमारा क्लास ले रहे हैं तो आपको हमारे क्लास में एक भी परसेंट का कोई डाउट नहीं रहेगा। मुझे तो नहीं लगता कि आप वहाँ से प्रश्न पूछेंगे कि सर मुझे ये डाउट है। मैं सारे डाउट्स आपके क्लियर करते चलूँगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ मैग्नीशियम लिखा है, मैग्नीशियम के बाद बीच में प्लस है, प्लस के बाद ऑक्सीजन है, यानी मैग्नीशियम और ऑक्सीजन जब हम जोड़ेंगे, कुल मिलाकर मैग्नीशियम को ऑक्सीजन की उपस्थिति में हम क्या करेंगे, जलाएंगे, तब हमें क्या मिलेगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलेगा। क्या मिलेगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलेगा, ठीक है। तो अब देखिए मैग्नीशियम का जो सूत्र होता है Mg होता है। मैग्नीशियम का सूत्र क्या हो गया, Mg हो गया। अब बीच में प्लस है, ऑक्सीजन का सूत्र क्या होता है, O2 होता है। अब दोनों जब जुड़ेगा योगात्मक अपक्रिया में तो एरो के इस तरफ आपका MgO आएगा, ठीक है ना। Mg, इसको आप संतुलित भी कर सकते हैं, अभी आपको बताया जाएगा कि संतुलित कैसे किया जाता है। फिलहाल अभी आपका ये डाउट होगा, मुझे लगता है कि ये जो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन है, अब प्लस है, ये सब क्यों आया है, ये क्या है। आपको ये भी डाउट होगा कि ये एरो लगा के इधर लिख दिया गया है, ये क्या है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। अभी देखिए तुरंत क्लियर किया जाता है, तुरंत क्लियर कर दिया जाएगा। देखिए ये आपका अभिकारक और उत्पाद, अभी आप जान जाएंगे कि अभिकारक किसे कहते हैं और उत्पाद किसे कहते हैं, ठीक है ना। अब देखिए जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं, यानी जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं वह अभिकारक कहलाते हैं, ठीक है। जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं वह अभिकारक कहलाते हैं, ठीक है ना। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेंगे वो क्या कहलाएंगे, अभिकारक कहलाएंगे, ठीक है। जैसे आपने अभी देखा जो Mg था, Mg अब प्लस में ऑक्सीजन, ये दोनों रासायनिक अभिक्रिया में क्या ले रहे थे, भाग ले रहे थे, ठीक है ना। अब रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने के बाद जब रासायनिक अभिक्रिया होता है और रासायनिक अभिक्रिया होने के बाद जो चीज़ बनता है, जो प्रोडक्ट बनता है आपका, वो आपका उत्पाद कहलाता है। यानी आप जो एरो के बाएं साइड लिखे रहेंगे, एरो के पूंछ की तरफ जो लिखे रहेंगे, लोग बताते हैं कि एरो के बाईं तरफ। देखो बहुत लोगों की दिक्कत ये है कि सब लोग लिखाते हैं, जैसे ये एम जी लिख दिया हमने और फिर हमने यहाँ क्या लिख दिया, ये रुक जाइए एक मिनट, हमने यहाँ एम जी लिखा और फिर उसके बाद प्लस में हमने ओ टू लिखा और एरो लगा के एम जी ओ लिख दिया, ठीक। अब सब लोग बताते हैं कि एरो के बाईं तरफ अभिकारक होते हैं और एरो के दाईं तरफ उत्पाद होते हैं। तो ये मुझे नहीं लगता कि बहुत अच्छा है। जानते हैं क्यों? ये इसलिए क्योंकि अगर मैंने यही एरो घुमा दिया, अगर मैंने यही एरो इधर से घुमा दिया तो अब बताओ कौन उत्पाद है और कौन अभिकारक है। आप तो यही जानते हैं कि बाएं तरफ क्या हो जाएगा, अभिकारक हो जाएगा, और दाएं तरफ उत्पाद हो जाएगा। इस तरह से फिलहाल ये बनेगा भी नहीं, ठीक है, क्योंकि इधर से इधर रिटर्न नहीं आ सकते। अगर मैं इसको इस तरह से लिख दूं एम जी ओ, ठीक है, और यहाँ लिख दूं M G plus O two, अब बताओ कौन अभिकारक है कौन उत्पाद है। तो इसमें बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है, इसलिए हम ये नहीं लिखाते हैं कि बाएं तरफ अभिकारक होगा दाएं तरफ उत्पाद होगा। हम सीधे सीधे ये लिखाते हैं कि ये जो एरो है, ठीक है ना, इस एरो के पूंछ की तरफ जितने भी लिखे रहेंगे वो क्या है, अभिकारक हैं। एरो के जो एरो है उसके सिर की तरफ जो लिखे रहेंगे वो उत्पाद होंगे। यानी रासायनिक अभिक्रिया में जो लोग भाग ले रहे हैं वो अभिकारक हैं, और रासायनिक अभिक्रिया, एरो का मतलब रासायनिक अभिक्रिया भी वहाँ हो रहा है, उसके ऊपर तमाम चीज़ें ऊपर नीचे लिखी जाती हैं, आगे बताया जाएगा अभी। और फिर उसके बाद एरो के बाद, एरो के बाद जो बने, यानी कि अभिक्रिया के बाद जो बनेगा वो प्रोडक्ट होता है और उसे हम उत्पाद कहते हैं, ठीक है। तो इसमें साफ साफ लिखा है जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं अभिकारक कहलाते हैं तथा रासायनिक अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप उत्पन्न नए पदार्थ उत्पाद कहलाते हैं। ये अभिकारक कहलाएगा जो भाग लेगा और भाग लेने के बाद जो बनेगा वो क्या कहलाएगा, आपका उत्पाद कहलाएगा। देखिए जैसे आपने क्या ले लिया, आप कुछ भी ले लेते हैं, मान लीजिए कि आपने पानी लिया, ठीक है ना, पानी ले लिया प्लस में आटा ले लिया, पानी और आटा आपने गूँथ लिया, फिर उसके बाद आपने एरो लगाया और आप उसको गरम करते हैं, गरम करने के बाद तावे पे रखते हैं तो आपको रोटी मिलता है, ठीक है ना। तो जो पानी और ये आटा है ये अभिकारक है। अब जब हीट कर रहे थे आप तो वहाँ रिएक्शन हो रहा था, तो वहाँ क्या बन चुका है, रोटी बन चुका है, ठीक है ना। या फिर आप ले लीजिए प्याज ले लीजिए, फिर उसके बाद आप ले लीजिए हल्दी मिर्चा ले लीजिए, बेसन ले लीजिए, तेल ले लीजिए, पानी ले लीजिए, सब कुछ एक में मिक्स कर दीजिए, ठीक है ना। तो ये सब अभी रासायनिक अपक्रिया में भाग लेने वाले हैं, ठीक है। फिर तेल में डाल के गरम करिए इन सबको, तो इधर आपको पकौड़ी मिलेगा, ठीक है ना। क्या मिलने वाला है, पकौड़ी। तो इस हिसाब से देहाती भाषा में आप समझेंगे तो यहाँ क्या आपको मिल जाएगा, पकौड़ी। पकौड़ी क्या है, प्रोडक्ट है, हाँ प्रोडक्ट उत्पाद है। और ये सब जो अभी मिलाए हो ना, ये सब क्या है, ये सब आपका अभिकारक है, ठीक है। तो आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि जो रासायनिक अपक्रिया में भाग लेते हैं अभिकारक कहलाते हैं तथा रासायनिक अपक्रिया के परिणाम स्वरूप उत्पन्न नए पदार्थ उत्पाद कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर बताया जाए तो रासायनिक अपक्रिया या मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन दोनों को आपने जोड़ा, बीच में एरो लगाया, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड में मैग्नीशियम और ऑक्सीजन क्या हैं, अभिकारक हैं, ठीक है, ये दोनों क्या हो जाते हैं, अभिकारक। जबकि मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है ये आपका उत्पाद हो जाता है। तो मैं समझ गया हूँगा, मैं मैं जानता हूँ, मुझे लगता है कि आप लोग बहुत अच्छे से इतनी सारी चीज़ें समझ गए होंगे। आप लोगों को नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, यही नोट्स हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, आपके पास भेज देंगे। और आप अगर नोट्स बनाना चाहते हैं, इतना तगड़ा नोट्स है, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। स्क्रीनशॉट ले लेके आप इसको पूरा कर लीजिए, ठीक है। यही नोट्स बनाइए, कहीं भी जो कुछ भी लिखाया जा रहा है तो हम ये नहीं कहेंगे वो मत लिखिए, लेकिन यहाँ से मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि 100 में से 100 नंबर इसी नोट्स में से आएगा, आपका एक नंबर इधर उधर से नहीं आएगा, 100 का 100 इसी नोट से आएगा। कोई माई का लाल एक नंबर काट नहीं सकता, ये मेरा दावा है। लाइए स्टाम्प पेपर पर लिख दूँ ऐसे, ठीक है। तो आइए देखते हैं। फिर उसके बाद आपने ये सारी चीज़ें जान ली कि इसमें रासायनिक समीकरण क्या है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर उसके बाद अभिकारक और उत्पाद आप जान ही गए होंगे कि अपक्रिया में जो लोग भाग लेते हैं उन्हें अभिकारक करते हैं, और जो भाग लेने के बाद रिएक्शन होने के बाद जो कुछ भी प्रोडक्ट बनता है उसे हम क्या कहते हैं, उत्पाद कहते हैं। जैसे मैग्नीशियम और ऑक्सीजन दोनों एरो के पूंछ की तरफ हैं तो ये क्या है, अभिकारक हैं, और उसके हेड की तरफ जो है वो क्या है, उत्पाद है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको बता दी गई हैं और आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, फिर उसके बाद एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए, कोई डाउट्स हो तो बताइए, आपको कल क्लियर कर दिया जाएगा। जय हिंद।